नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 3 अगस्त 2019 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी दैनिक राशिफल लेकर। वार के स्वामी शनिदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे आज के पंचांग की। आज शनिवार है, श्रावण मास शुक्ल पक्ष की आज तृतीया तिथि है, जो कि रात्रि में दस बज करके छह मिनट तक है और इसके पश्चात चतुर्थी तिथि है। मघा नक्षत्र है प्रातःकाल छह बजकर के पैंतालीस मिनट तक और इसके पश्चात पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र है। वरियान योग एवं तैतिल करण है। बात हो गई पंचांग की। चंद्रमा आज सिंह राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय ग्यारह बजकर के अड़तीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के इकतीस मिनट तक होगा। तो वहीं राहुकाल का समय प्रातःकाल नौ बजे से लेकर साढ़े दस बजे तक रहने वाला है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करने की सलाह मैं देता हूं। यह अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। राहु नाम आते ही इनका लोग भयभीत हो जाते हैं। कुछ ने इनके प्रभाव को अपने जीवन काल में देखा है, प्रभाव को जानकर डरे हुए हैं तो कुछ डराए हुए हैं। राहु ने सबको डरा कर रखा है। क्या आपने अपने जीवन काल में राहु का 18 वर्षीय महादशा देख लिया? अगर देख लिया तो यह आपको पता होगा कि 90 लोग कहेंगे मुझे राहु ने कष्ट दिया और 10 लोगों ने कहेंगे कि राहु की महादशा ने मानसिक अशांति तो जरूर दी लेकिन फायदा बहुत दिया। फायदा ही ये देते हैं लेकिन मानसिक अशांति बहुत ज्यादा देते हैं। बाल्यकाल में अगर ये राहु की महादशा आ जाए तो निसंदेह शिक्षा को ये पूरी तरह से बाधित कर देते हैं, या यूं कहें कि शिक्षा को समाप्त ही कर देते हैं। जीवन के मध्यावधि में आ जाए, बीच समय में आ जाए तो जातक को नाम और शोहरत तो अवश्य देता है, बदनामी भी ये दे देते हैं। और जीवन के आखिरी समय में यानी उत्तरार्ध में आ जाएं तो हड्डियों से संबंधित परेशानी तो अवश्य देकर के रखते हैं, ऑपरेशन चोट चपेट की घटना कराते ही हैं। और तो और परेशान घर में ही व्यक्ति बेघर हो जाता है, घर में रहते हुए बेघर हो जाता है अपनों से। क्यों? क्योंकि उसका स्वभाव इतना चिड़चिड़ा हो जाता है कि कोई उससे बात ही नहीं करना चाहता। तो कुछ मामलों में तो निसंदेह राहु डराते हैं, कष्ट देते हैं, और कुछ इनके डराने वाले स्वभाव के कारण इनको डरावना मान लिया गया। क्या आप भी राहु से परेशान हैं? अगर हैं तो आज का यह दिव्य महाप्रयोग, चाहे आपकी कुंडली में हो, आपके बच्चे की कुंडली में हो, राहु किसी भी प्रकार से आपको कष्ट दे रहे हो, आज का यह दिव्य महाप्रयोग एक बार अपने जीवन काल में अवश्य करिए। दिव्य महाप्रयोग के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। राहु और बुध युति बनाकर संचरण कर रहे हैं मिथुन राशि में। शुक्र, सूर्य और मंगल ये तीन ग्रह युति बनाकर संचरण कर रहे हैं कर्क राशि में, तो वहीं चंद्रदेव सिंह राशि में संचरण कर रहे हैं और चंद्रमा गुरु का संबंध चौथे दसवें का गज केसरी योग का गोचर में निर्माण कर रहा है। गुरुदेव वृश्चिक राशि में वक्री होकर के संचरण कर रहे हैं, तो वहीं शनिदेव केतु के साथ युति बनाकर संचरण कर रहे हैं धनु राशि में। ये है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया है, यानी दैनिक राशिफल तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं, उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में है वही आपकी जन्म राशि है। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। दिव्य महाप्रयोग के बारे में बता दूं आपको करना क्या है। किसी भी सोमवार के दिन आपको दो वस्तुएं मार्केट से, बाजार से खरीद करके लानी है। तांबे का नाग, ये दो होना चाहिए। तांबे का बना हुआ सर्प नाग दो होने चाहिए। और गोमेद पत्थर बड़ा सस्ता है, वैसे तो ये महंगा वाला भी आता है, लेकिन आप सामान्य सस्ता वाला ही ले लीजिए। यहां एक और बात आपको बता दूं, पीड़ा अगर अधिक है तो मात्रा आप अधिक रख सकते हैं। वैसे मैं आपको एक बड़ी गंभीर बात बता देता हूं कि जो गोमेद छोटे-छोटे यानी दो ढाई रत्ती में होते हैं वो बहुत सस्ते मिलते हैं, यानी बिना मोल के जैसे भाव में। तो दो तीन रत्ती वाला चार पांच पत्थर ले लीजिए आप और इन सबको खरीद कर घर ले आइए। इसके बाद एक साफ काले रंग का कपड़ा मार्केट से रख ले लीजिए, या घर में हो उसको बिछा करके और उस पर नाग को स्थित करके उनके ऊपर गोमेद पत्थर को रख दीजिए या वहीं आसपास पत्थर को रख दीजिए। और पूजा करना है आपको कितने दिनों तक, तो शनिवार तक। सोमवार को लाना है और सोमवार को ही सायंकाल पूजन प्रारंभ कर देना है। बस सामान्य पूजन, आप चाहें तो राहु का मंत्र भी जप सकते हैं। सामान्य पूजन करना है, धूप दीप चंदन पुष्प गंध इत्यादि लगा करके, और प्रार्थना करना है राहु से, राहु कष्ट से मुक्ति प्रदान करें।
इसी प्रकार पूजा करते हुए शनिवार के दिन, जब शनिवार का दिन आ जाए तो सायंकाल घर से लेकर उस कपड़े को, पोटली को जिसमें आप नाग को रखे हैं, जोड़ा नाग को, और साथ ही साथ गोमेद पत्थर को, इन सब को लेकर के कहीं नदी का तट हो या कोई सुनसान या शांत जगह ले जाकर के और जमीन में थोड़ा सा गड्ढा खोदकर और इसे गाड़ दीजिए। घर चले आइए और घर में आकर सीधा जो वस्त्र आपने पहना हुआ है उस वस्त्र को पहने हुए स्नान कर लीजिए। वस्त्र खोलना नहीं है, वस्त्र पहने हुए स्नान कर लीजिए। इसके बाद आप बाकी के अपने कार्यों में लग सकते हैं, भोजन इत्यादि रात्रि का करिए। ये प्रयोग एक बार जीवन काल में आप अवश्य करिए अगर राहु से मुक्ति चाहते हैं, राहु के कष्टों से मुक्ति चाहते हैं। चलते हैं राशिफल की तरफ। बात करेंगे राशियों के क्रम में पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का यह दिन क्या लेकर के आ रहा है। चंद्रमा गोचर कुंडली में आपकी राशि से पंचम भाव में संचरण कर रहे हैं। आज आपकी जिम्मेवारियां कुछ बढ़ने वाली हैं और आपको इन्हें बड़ी ही गंभीरता से लेना होगा। आने वाले दिनों में आपके सोचे हुए सारे काम पूर्ण होते हुए प्रतीत हो रहे हैं। आसपास के लोग आज आपकी तारीफ करते नहीं थकेंगे। मकान का या काम करने की जगह में आप बदलाव सोच रहे हैं, चाहते हैं कि बदलाव कुछ करूं, तो समय उसके अनुकूल है, आप विचार कर सकते हैं। दोस्तों से मुलाकात होगी और उनके साथ काफी अच्छी बातचीत होने वाली है, जो कुछ हद तक आज आपके लिए उपयोगी सिद्ध होने वाली है। परिवार और संतान को आज आपसे बहुत सारी अपेक्षाएं होंगी और मैं आशा करता हूं कि आप उन अपेक्षाओं पर खरे उतरेंगे। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो दिन सामान्य है, निवेश का फायदा आज आपको मिलेगा, परंतु बड़ा जोखिम उठाने के लिए दिन बढ़िया नहीं है। वैसे तो शनिवार है, शेयर मार्केट में आज निवेश नहीं होता, लेकिन व्यापार में अगर आप निवेश कर रहे हैं तो बड़ा निवेश आज न करें, आने वाले दिनों के लिए इसे छोड़ दें, विचार करके निवेश कीजिएगा। बात अगर प्रेम संबंधों की करूं तो आज प्रेमी से आपको पूरा सहयोग मिलने वाला है। अगर आप अविवाहित हैं तो विवाह का प्रस्ताव आ सकता है। दिन इसके लिए बहुत बढ़िया है, परंतु दाम्पत्य जीवन में आज तनाव की स्थिति रहेगी और वो भी गलत फहमी के कारण, चाहे तो वो आपकी तरफ से हो या आपके जीवन साथी की तरफ से, गलत फहमी अवश्य होगी जिसके चलते मतभेद होगा। अगर आप आईटी फील्ड के विद्यार्थी हैं तो मेहनत करने का समय है, मेहनत कीजिए, मेहनत का संपूर्ण लाभ मिलेगा। बाकी के विद्यार्थियों के लिए भी आज का दिन बढ़िया है। सेहत की बात करें तो जरूरी चेकअप करवाते रहना होगा। स्वास्थ्य से संबंधित और मौसमी बीमारी होने की संभावना है, आपको सावधान रहना ही होगा। तिल तेल का दिया हनुमान जी के मंदिर में जाकर के जलाइए, आपके लिए फायदेमंद होगा। लकी अंक 8 और लकी कलर आपके लिए आज सिंदूरी है। वृषभ राशि, वृषभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से चतुर्थ भाव में संचरण कर रहे हैं। मन में आज उथल पुथल मची रहेगी।
लेकिन ये आप किसी को समझने नहीं देंगे, जानने नहीं देंगे कि आपके भीतर कौन सा तूफान चल रहा है। आज आप जितनी विनम्रता रखेंगे, विनम्रता से बातचीत करेंगे, उतने ही सफल होंगे। समय के साथ साथ आज लोगों का मूड भी आपके प्रति सकारात्मक होने लगेगा। साथ काम करने वाले किसी सहयोगी पर बहुत अधिक निर्भर होना ठीक नहीं है। कार्यस्थल पर आज आपको हर किसी से वैसे तो सहयोग मिल जाएगा। मनोरंजन या छुट्टी का कोई कार्यक्रम बनाइए, क्योंकि कल रविवार है, तो छुट्टी का कोई कार्यक्रम तय कर लीजिए। सभी काम आपके बराबर बिल्कुल चलते रहेंगे। व्यापारी वर्ग की बात करूं, दिन बहुत बढ़िया नहीं कहा जा सकता। आमदनी से ज्यादा खर्चा होने वाला है, जिससे थोड़ा सा आप दुखी होंगे। राजनीतिज्ञों की बात करूं तो संभल कर काम करना होगा। आपको अपनी ओर से बहुत संभल करके अपना व्यवहार प्रकट करना होगा, व्यवहार अपना करना होगा, अन्यथा बाद में आप बदनाम होंगे, परेशान होंगे। आज किसी भी बात पर विशेषकर राजनीतिज्ञों को बता दूं, आक्रामक मत होइएगा। बात अगर प्रेम संबंधों की करूं तो पार्टनर के साथ समय बिताइए, जितना भी समय बीतेगा आपके लिए बढ़िया होगा। और जीवन साथी के साथ कहीं घूमने जाने का प्लान बनाइए, एक ही दिन के लिए सही परंतु घूमने के लिए जाइए। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो आलस्य और थकान आज आप महसूस करेंगे। और सेहत की बात करूं तो पेट से संबंधित परेशानियां, बीमारियां आपको परेशान कर सकती हैं। भगवान शिव के मंदिर में चले जाइए और जाकर के उन्हें बिल्व पत्र अर्पित करिए। पहले जल चढ़ाइए और फिर बिल्व पत्र, लाभ मिलेगा। लकी अंक आपके लिए चार और लकी कलर है ग्रे। मिथुन राशि, मिथुन राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से तृतीय भाव में संचरण कर रहे हैं। आज आपका ध्यान पूरी तरह से आपके संतान और आपकी संतान की शिक्षा की ओर होगी। कोई आपकी बात पर अगर असहमति जताता है तो उसे समझाने की कोशिश करिए, मनाने की कोशिश करिए। हालांकि अपने विचार थोपने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि मैं तो यह कहूंगा कि अपने ही विचारों को बल्कि बारीकी से एक बार परख लीजिए। हो सकता है आपके विचार में ही कुछ या आपके निर्णय में ही कुछ गलती हो। आज आप धीरे धीरे आगे बढ़िए, परिश्रम के साथ, आत्मविश्वास के साथ, धैर्य और ईमानदारी के साथ आप निसंदेह सफल होंगे। अपने मन की बात आज किसी से शेयर मत कीजिएगा, क्योंकि आने वाले दिनों में आपके मन में ये जो ख्यालात उत्पन्न हो रहे हैं ये फायदेमंद सिद्ध होने वाले हैं। नौकरी पेशा लोगों के लिए देखा जाए तो आज का दिन सामान्य है। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो आज का दिन है तो फायदेमंद, परंतु फालतू का दिखावा मत करिए, अपने काम से काम रखिए। जीवन साथी से थोड़ी अनबन हो सकती है आज। और प्रेम संबंधों की बात करूं तो लव लाइफ के लिए आज का दिन थोड़ा मिला जुला रहने वाला है। बेवजह दिखावा करने की आवश्यकता नहीं। आपका प्रेमी हो सकता है आपकी कोई ऐसी बात जान गया है जिसके चलते वो आपकी आपसे सत्य सुनना चाहता है, आप उसे सत्य बताइए। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो मेहनत से सफलता मिलने वाली है। दिन आपके लिए बहुत बढ़िया नहीं कहा जा सकता आपकी पढ़ाई को लेकर के। सेहत की बात करूं तो मानसिक तनाव और पेट से संबंधित परेशानी आज आपको परेशान कर सकते हैं। काले तिल का दान करना आज आपके लिए फायदेमंद सिद्ध होगा। लकी अंक आपके लिए 5 है और लकी कलर है क्रीम। कर्क राशि, कर्क राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? गोचर कुंडली में चंद्रमा आज आपकी राशि से द्वितीय भाव में संचरण कर रहे हैं। दिन की शुरुआत सामान्य रहने वाली है। करियर में बदलाव करने पर विचार करेंगे आप। आज बनने वाली आपकी प्रत्येक योजना बहुत ही कम समय में आपको अच्छा परिणाम देने वाली होंगी। लोग आज आपका साथ देंगे। मकान खरीदने की इच्छा बना रहे हैं और सही मकान की खोज कर रहे हैं तो आपकी तलाश जल्द ही पूरी हो जाएगी। हो सकता है आजकल में ही आपको इसकी सूचना मिल जाए। मकान, भूमि, प्लॉट से संबंधित जितने भी आपके काम हैं वो सब पूर्ण हो जाएंगे। कार्यस्थल पर आज दिन सामान्य रहने वाला है। और बात व्यापारी वर्ग की करूं तो निवेश अगर आप व्यापार में कर रहे हैं तो सावधानी पूर्वक करिएगा। धन लाभ तो अवश्य होगा, लेकिन जल्दबाजी के कारण नुकसान भी हो सकता है। आज गलत जगह पर गलत बात कह करके आप फंस सकते हैं, अतः अपनी वाणी पर पूरा नियंत्रण रखिए। किसी बात पर आज जीवन साथी से अनबन की संभावना पूरी है और प्रेम संबंधों में अगर तनाव चल रहा है तो आज वो पूरी तरह से दूर हो जाएगा। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो मेहनत करने का समय है, मेहनत करिए, मेहनत करनी पड़ेगी तभी जाकर के आपको सफलता मिलने वाली है। और माता की सेहत आज थोड़ी खराब हो सकती है, खुद की सेहत का भी ख्याल रखिए और साथ ही साथ मां की सेहत का भी। आज 3 पाठ हनुमान चालीसा का करिए, लाभ मिलेगा। लकी अंक 1 है और लकी कलर आज आपके लिए पीला है। सिंह राशि, सिंह राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? गोचर कुंडली में चंद्रमा आज आपकी राशि पर ही संचरण कर रहे हैं। आज दिन बढ़िया है आपके लिए। यूं कह सकता हूं कि पूर्वाभास होता रहेगा आपको। सामने वालों के मन में क्या चल रहा है, दूसरों के मन में आपके बारे में क्या चल रहा है, दूसरा क्या सोच रहा है, आज इसका अंदाजा आप अंतर्यामी की तरह पहले ही लगा लेंगे। अधिकारियों के साथ आज आपको अपना व्यवहार संयमित रखना होगा। नई तकनीक की वस्तु खरीद सकते हैं आज आप। किसी व्यक्ति के साथ बहुत लंबी बातचीत होगी और उस बातचीत का जो नतीजा निकलेगा वह आपके पक्ष में होगा। आज आप मीठा बोलकर अपना सारा काम पूरा करवा सकते हैं। इनकम और खर्च दोनों आज आपका सामान्य रहने वाला है। आपका पराक्रम बढ़ा रहने वाला है। और बात अगर व्यापारी वर्ग की करूं, दिन आपका बहुत बढ़िया है। विशेषकर आर्थिक दृष्टिकोण से दिन आपके लिए विशेष अनुकूल रहने वाला है। जल्दबाजी या ज्यादा उत्साह आपके लिए नुकसानदेह सिद्ध होगा। और पति पत्नी के बीच अगर कोई गलतफहमी है, यानी दाम्पत्य जीवन में कोई गलतफहमी है, तो वो दूर होकर दाम्पत्य जीवन सुखमय होने वाला है। लाइफ पार्टनर पर आज आपका खर्चा बढ़ेगा। और बात अगर प्रेम संबंधों की करूं तो प्रेम संबंधों के लिए दिन सामान्य। विद्यार्थी वर्ग के लिए समय थोड़ा नकारात्मक है। पिता की सेहत को लेकर के आज आप चिंतित रहेंगे। उनकी सेहत को लेकर के आज आप थोड़े परेशान हो सकते हैं। जल में रोली एवं गुड़ डालकर भगवान भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिए, लाभ मिलेगा आपको। लकी अंक 9 और लकी कलर आपके लिए आज सफेद रहने वाला है। कन्या राशि, कन्या राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? गोचर कुंडली में चंद्रमा आज आपकी राशि से बारहवें भाव में है। आज आप रोजमर्रा के कामों में बदलाव लाने के मूड में हैं। आज आपका मन और मस्तिष्क दोनों बहुत ही सक्रिय रहेगा। कोई बड़ी महत्वाकांक्षा आज आपकी पूर्ण हो सकती है और कोई दोस्त आज आपको कोई ऐसी बात बता सकता है, कोई ऐसी काम की बात बता सकता है जिसके बाद आपको मजबूरन सक्रिय हो जाना पड़ेगा। आपके आज आपके दिन में जो उत्साहहीनता आ गई थी उसमें कहीं ना कहीं आपको वो बात कह करके सक्रिय कर देगा। यात्रा का कोई कार्यक्रम आज आपका बन सकता है, पैसों का फायदा होने वाला है और ऑफिस में कोई बड़ी उपलब्धि आपके नाम होने वाली है या इसकी पूरी संभावना है। अगर आप दलाली का काम करते हैं तो आज आपको नुकसान हो सकता है, जरा सावधान होकर के काम करिए। हो सकता है जितना पैसा सामने वाला देने के लिए कहेगा बाद में वो मुकर जाएगा। जोखिम भरे सौदे करने से आज आपको बचने होंगे और उधार दिया पैसा आज आपको मिल सकता है अगर आप होश से काम लें, जोश में आकर सामने वाले से लड़ने भिड़ने की जगह जिसके पास आपका पैसा फंसा हुआ है प्रेम से समझाकर अगर आप उससे अपना पैसा निकालना चाहें तो कुछ पैसा हाथ अवश्य लग जाएगा। आज आपको छोटी-छोटी बारीक बिंदुओं की भी अनदेखी नहीं करनी है, हर बात का ख्याल रखना है। लव पार्टनर के व्यवहार से आज आपको सावधान रहना है और एकदम से कोई प्रतिक्रिया नहीं देनी होगी, अन्यथा प्रेम संबंध टूट जाएगा। आज दाम्पत्य जीवन सामान्य। विद्यार्थियों की बात करूं तो मेहनत से परिणाम थोड़ा कम मिलेगा, इससे आज आपका मन खिन्न रहेगा। पुराने रोगों से आज आपको मुक्ति मिल जाएगी। सेहत पहले की अपेक्षा ठीक रहने वाला है। घी का दिया तुलसी जी को दिखाइए, लाभ मिलेगा। लकी अंक तीन और लकी कलर आपके लिए आज मेहरून है। तुला राशि, तुला राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? देखिए, गोचर कुंडली में चंद्रमा जिस स्थिति में आपके लिए है वो आज है तो बहुत बढ़िया, क्योंकि एकादश भाव में संचरण कर रहे हैं। आज आपके में ऊर्जा शक्ति अद्भुत रहेगी, आत्मविश्वास भी जबरदस्त रहेगा। ऑफिस के कुछ महत्वपूर्ण कार्य आज केवल आपके ही हाथों हो सकते हैं, या यूँ कहें कि आपके हाथ लगाते ही वो कार्य पूर्ण हो जाएँगे। योजनाओं के साथ साथ अगर आप आज कड़ी मेहनत भी करें तो आपको अच्छी सफलता मिलने वाली है। आपको दूसरों के साथ काम करना होगा, या यूँ कहें कि टीम वर्क करना होगा, पूरे धैर्य के साथ काम करना होगा, सहयोग लेना होगा और सहयोग देना होगा। धैर्य लगातार बनाए रखिए, किसी के ऊपर अपनी मनमानी मत थोपिए, सामने वाले की भी सुनिए, ये आपके लिए फायदेमंद है। आज कोई नया प्रेम प्रसंग शुरू हो सकता है। अधिकार क्षेत्र में आज कार्यस्थल पर आपकी वृद्धि होने वाली है। और व्यापारी वर्ग की बात करूँ तो व्यापार में आज विवाद की स्थिति बनेगी और यह विवाद आपकी उग्रता के कारण होगा। नई योजनाओं से आज आपको फायदा मिल सकता है, या यूँ कहें कि नई योजनाएँ आने वाले दिनों में आपके लिए फायदेमंद सिद्ध होंगी। कार्यक्षेत्र का टेंशन, कार्यस्थल का टेंशन घर में मत लेकर के आइए, घर में आकर के मत निकालिए। जीवन साथी की भावनाओं का सम्मान करिए। आज आपका पार्टनर बहुत भावुक है, बाहर की बातें बता करके, बाहर की टेंशन प्रेशर घर में ला करके अपने घर का माहौल खराब करेंगे आप। प्रेम संबंधों के लिए दिन सामान्य और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो मेहनत के अनुसार परिणाम मिलने वाला है। मेडिकल के विद्यार्थियों के लिए समय बहुत उपयुक्त है और अगर बात सेहत की करें तो स्वास्थ्य से संबंधित कोई परेशानी दिखाई नहीं पड़ती। भगवान शिव के मंदिर में चले जाइए और भगवान शिव को बिल्वपत्र पर सात नाग केसर रखकर उन्हें अर्पित करिए, लाभ मिलेगा। लकी अंक आपके लिए सात है और लकी कलर है बादामी। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? गोचर कुंडली में चंद्रमा आज आपकी राशि से दशम भाव में संचरण कर रहे हैं। आज आप थोड़ा धैर्य बना करके रखिए, सोचे हुए काम आपके अपने आप ही पूर्ण हो जाएंगे। अपनी सेहत का आपको ध्यान रखना होगा। सेहत के साथ साथ जो जिम्मेवारियां आपके ऊपर हैं उनका भी ख्याल रखिए। गजब का आत्मविश्वास आज, आज आपके अंदर भरा हुआ रहेगा। किसी कानूनी दस्तावेज पर अगर आप हस्ताक्षर करने वाले हैं, बहुत बारीकी से एक बार उसका अध्ययन कर लेना होगा। प्रेमी के साथ आज जितना भी समय बीतेगा बहुत अच्छा समय बीतेगा। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो बिजनेस पार्टनर के साथ आप समझौता करने का मन बना करके ही चलिए, लड़कर आप व्यापार अपने हाथ से गवा देंगे। सो वक्त को समझिए, वक्त की ये मांग है, समझौता कर लीजिए, थोड़ा झुक जाइए, फिर वक्त आपका आएगा, निर्णय लीजिएगा। व्यापारी वर्ग की बात करूं, दिन सामान्य, और बात अगर निवेश की करूं तो कहीं भी निवेश अगर आप करते हैं व्यापार में फायदेमंद रहेगा। नया वाहन खरीदने का आज आप मन बना सकते हैं और कोई बड़ा संकट अपने आप ही आपका झल हो जाए। मकान, भूमि और प्लॉट खरीदने की अगर कोशिश कर रहे हैं तो इसमें आपको सफलता मिलेगी। और आज अपनी झुंझलाहट अगर प्रेमी पर या जीवन साथी पर निकालने की सोच रहे हैं या निकालने की गलती करते हैं तो समझ लीजिए कि ये संबंध टूटेंगे। जीवन साथी के साथ कहीं घूमने के लिए जाइए, दिन बहुत अच्छा बीतेगा। मेडिकल के विद्यार्थियों के लिए खुशखबरी आने वाली है, परीक्षा में सफलता मिलने वाली है और आज आपकी सेहत बिल्कुल सामान्य। हालांकि शाम तक सिरदर्द की शिकायत थोड़ी होगी, पर घबराइए मत, हनुमान जी की शरण में आ जाइए और हनुमान बाहुक का पाठ कर लीजिए, सब कुछ ठीक हो जाएगा। लकी अंक आपके लिए नौ और लकी कलर आज आपके लिए केसरिया है। धनुराशि, धनुराशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? भाग्य आज आपके साथ है, आत्मविश्वास आज रोजाना से कहीं ज्यादा आपको रहने वाला है। पैसों के क्षेत्र में कोई नया प्रयोग करने की बात आज आपके दिमाग में एकाएक आ जाएगी। सरकारी अगर आप कर्मचारी हैं, नौकरी करते हैं, दिन आपके लिए बड़ा ही शुभ रहने वाला है। अधिकारियों से सहयोग मिलने वाला है। व्यापार, और वो भी साझेदारी का अगर आपका व्यापार है तो एक एक कदम आगे बढ़ते चले जाइए, लाभ मिलेगा, इनकम होगी और कोई पद भी मिलेगा। अगर आप राजनीति से जुड़े हैं, राजनीतिज्ञों को पद प्राप्ति होने वाली है। कार्यक्षेत्र और व्यापार में उन्नति के योग बन रहे हैं। और अगर आप लेखन कार्य से जुड़े हुए हैं तो आपका रुझान किसी एक नई कहानी या कविता की तरफ होने वाली है। आज आप जोश या तैस की स्थिति में आकर पैसों से जुड़ा कोई बड़ा फैसला मत करिए, बाद में पछताएंगे। प्रेमियों के लिए दिन बड़ा ही शुभ है। और आज दाम्पत्य जीवन की बात करूं तो जीवन साथी से सहयोग और प्रेम दोनों मिलने वाला है। पेट से संबंधित परेशानियां आपको परेशान कर सकती हैं, मसालेदार भोजन से बचना होगा। और बात अगर विद्यार्थी वर्ग की करूं तो विद्यार्थी वर्ग के लिए दिन बड़ा ही अनुकूल है, लाभ उठाइए इस समय का। अगर आप मैनेजमेंट फील्ड से जुड़े हुए हैं, दिन बहुत बढ़िया है आपके लिए। मसालेदार भोजन से आज आपको बचना होगा और आज हनुमान जी की आरती कीजिएगा, लाभ मिलेगा। लकी अंक दो है और लकी कलर आपके लिए आज नेवी ब्लू है। मकर राशि, मकर राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? गोचर कुंडली में चंद्रमा आज आपकी राशि से अष्टम भाव में संचरण कर रहे हैं। थोड़ी परेशानी, मन पर नियंत्रण रखना होगा। कोई आप पर हावी होने की कोशिश करता है तो आक्रामक मत होइए, शांत हो जाइए, देखिए क्यों हावी होना चाहता है। आक्रामक होकर के जवाब देंगे, सामने वाला और आक्रामक होगा, आप पर हावी होने का प्रयत्न करेगा, हो सकता है आपका कुछ अहित भी कर दे। शांति से उसकी बात मान लीजिए आज, और फिर देखिए वक्त आने पर आप उसे ऐसा दबाएंगे, ऐसी पटखनी देंगे कि वो भी त्राहिमाम कर उठेगा। आज आपको अपना खुद का आत्मविश्लेषण करना होगा, आखिर क्यों लोग कई बार आपसे नाराज हो जा रहे हैं। अपनी अधीरता या मन की बेचैनी को आप शांति से, व्यायाम से, ध्यान से, योग इत्यादि की पुस्तकों से, प्राणायाम करके शांत कर सकते हैं, अपने व्यवहार में बदलाव ला सकते हैं। यही आपके लिए सबसे अच्छा है। अचानक पैसा मिलने का भी योग बन रहा है। कहीं अगर आपका पैसा फंसा हुआ था तो अचानक वो प्राप्त हो जाए। और अगर आप साझेदारी का बिजनेस करते हैं तो आपके लिए बिल्कुल फायदेमंद रहना, रहने वाला है। भाग्य बिल्कुल आपके अनुकूल होगा आने वाले दिनों में। आज आप अपने जीवन साथी के साथ कहीं घूमने के लिए जाइए। विवाह का प्रस्ताव मिलने वाला है अगर आप अविवाहित हैं। और प्रेम संबंधों की बात करूं तो अगर आप किसी को इजहार प्रेम काज करने वाले थे तो मत करिए, सामने से अस्वीकृत होगा। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं, शिक्षा भरा दिन है, दिन फायदा देने वाला है। और अगर आप किसी प्रतियोगी परीक्षा में भाग ले चुके हैं या लेने वाले हैं, परिणाम इसका सुखद आपको मिलेगा। बिजनेस फील्ड के विद्यार्थियों के लिए अपनी मेहनत से ज्यादा मिलने वाला परिणाम खुशी का कारण बनेगा। और बात अगर सेहत की करूं तो आज आपकी सेहत बिल्कुल अच्छी रहने वाली है। बजरंग बाण का पाठ आपके लिए फायदेमंद सिद्ध होगा। लकी अंक पांच और लकी कलर आपके लिए आज ग्रीन है, हरा। कुंभ राशि, कुंभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? चंद्रमा गोचर कुंडली में आपकी राशि से सातवें भाव में संचरण कर रहे हैं। आज आपका मन कहीं भटकता सा रहेगा। आज आप कुछ ज्यादा ही संवेदनशील होंगे, लेकिन किसी बात पर जरूरत से ज्यादा प्रतिक्रिया मत दीजिए, प्रतिक्रिया देने से बचिए, आपके लिए फायदेमंद है।
थोड़े समय में सारी स्थितियां अपने आप सामान्य हो जाएंगी। तब तक आपको धैर्य बना करके रखना होगा। किसी रहस्यमयी बात या किसी रहस्यपूर्ण विधा में आज आपकी रुचि एकाएक जागृत हो जाएगी, जो आपके लिए थोड़ा फायदेमंद भी होगी। हो सकता है ज्ञान में वृद्धि हो जाए। व्यापारी वर्ग की बात करूं तो व्यवसाय में बदलाव का मन आपका बनने वाला है। व्यापार में नई योजनाएं बनेंगी। आज आप लेन देन में पूरी तरह सावधानी रखिएगा, जिम्मेवारियों पर ध्यान दीजिएगा, उनसे भागिएगा मत। आज हो सकता है पार्टनर के साथ, जीवन साथी के साथ कुछ अनबन हो जाए। अपने गुस्से पर कंट्रोल रखिए और प्रेम संबंधों के लिए दिन सामान्य है, सुखद है। विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो अपने परिणाम से आज आप थोड़े असंतुष्ट रहेंगे और श्वास से संबंधित परेशानी आपको परेशान कर सकती है। सरदर्द की शिकायत अगर आपको माइग्रेन है तो होने की संभावना बहुत ज्यादा है, सावधान रहिए। बिल्वपत्र 3 लेकर के जाकर भगवान शिव पर अर्पित कर दीजिए। लकी अंक 7 और लकी कलर आपके लिए आज पर्पल रहने वाला है। मीन राशि, मीन राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज षष्ठम भाव में संचरण कर रहे हैं। बातचीत करने की आपकी कला से आपके रुके हुए सारे काम पूरे हो जाएंगे। सीधी बात कहना आपके लिए बड़ा ही बेहतर सिद्ध होगा और कार्यक्षेत्र में विवाद का आज योग बन रहा है। आज आपकी प्लानिंग आपके सारे काम करवा देगी। साझेदारी के कामों में अगर कहीं हस्ताक्षर करने की आवश्यकता है तो हस्ताक्षर करने से पहले कागज को एक बार ठीक से पढ़ लीजिए और अपने किसी विश्वसनीय से उसे एक बार पढ़वा लीजिए। व्यापार में सफलता और फायदा दोनों मिलता हुआ दिखाई पड़ रहा है। परिवार और पैसे से संबंधित कोई समस्या है, आज उसका हल होने वाला है। आपका अपने मूड पर आज पूरी तरह से नियंत्रण रखना जरूरी है, क्योंकि अगर आप नहीं रखते तो कब आपका मूड बदल जाए कह नहीं सकते और कब किसके साथ आज आप विवाद कर बैठे कह नहीं सकते। आज आपको विवाद से कोसों दूरी बना करके रखनी है। जीवन साथी के साथ संबंध बहुत अच्छा रहने वाला है। जितना समय उनके साथ बीतेगा, बैठ करके आप बातचीत करेंगे, उससे आपके मन को शांति मिलेगी। कोई नया प्रेम प्रसंग भी आज शुरू हो सकता है। प्रेम पार्टनर के साथ जितना भी समय बीतेगा आपके लिए बढ़िया होगा। पार्टनर से प्यार और सम्मान दोनों आपको मिलने वाला है। और अगर आप मैनेजमेंट फील्ड के विद्यार्थी हैं तो दिन बहुत बढ़िया है, आसानी से सफलता मिलने वाली है। मानसिक अशांति से आज आपको गुजरना पड़ सकता है, तनाव थोड़ा हो सकता है, थकान और आलस्य से भी आप परेशान होंगे, सावधान रहिएगा। गंगा जल भगवान शिव पर जाकर के अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए 6 है और लकी कलर आज आपके लिए लाल है। तो प्रिय दर्शकों, यह था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।